नमस्कार मित्रों, मैं RAJESH SHUKLA आपके YouTube channel AIM CHANGER 2.0 पर आपका स्वागत करता हूँ। तो चलिए हम अपनी टॉपिक को आगे बढ़ाते हुए आज का टॉपिक वाक्य विचार चुने हैं, जो आपकी परीक्षा के लिए अत्यंत उपयोगी रहेगा। तो चलिए समय को न गंवाते हुए हम आगे चलते हैं। तो देखते हैं वाक्य विचार क्या है। अब तक आपने पढ़ा वर्ण विचार, शब्द विचार। अब हम इसे श्रृंखला में लेके चल रहे हैं ताकि ये आसानी से समझ में आ जाए। अब देखते हैं वर्ण विचार में आपने क्या पढ़ा कि ध्वनि की छोटी से छोटी इकाई वर्ण कहला रही थी। और फिर जब हम वर्णों को जोड़ दिए, यानी वर्णों का एक सार्थक समूह बना लिए, तब वो क्या कहलाया था? शब्द कहलाया था। अब वाक्य किसे कहते हैं, तो आइए देखते हैं कि शब्दों के सार्थक समूह को, शब्दों के सार्थक समूह को क्या कहते हैं? वाक्य कहते हैं। अब शब्द के सार्थक समूह का मतलब क्या है? जैसे लिखा है वह जाता है। सार्थक समूह हर एक शब्द का अर्थ निकलना चाहिए, तो वह घर जाता है, यहाँ पे इस वाक्य का एक सार्थक अर्थ निकल रहा है, अतः यही आपका क्या कहलाएगा? वाक्य कहलाएगा। तो परिभाषा क्या बनी कि शब्दों के सार्थक समूह को क्या कहते हैं? वाक्य कहते हैं। ठीक है, आगे देखते हैं वाक्य के अंग। वाक्य के अंग कितने हैं? तो वाक्य के दो अंग होते हैं। ध्यान रखिएगा, पेपर में आपके पूछा जा चुका है कि वाक्य के कितने अंग होते हैं। तो वाक्य के दो अंग हैं, पहला है आपका उद्देश्य और दूसरा है विधेय। अब उद्देश्य क्या होता है और विधेय क्या होता है, चलिए देखते हैं। उद्देश्य किसे कहते हैं? तो वाक्य में जिसके विषय में कुछ कहा जाता है उसे उद्देश्य कहा जाता है। वाक्य में जिसके भी विषय में कुछ कहा जाता है उसे उद्देश्य कहते हैं। उद्देश्य अर्थात कर्ता, आप सीधे से कह सकते हैं कर्ता। ठीक है, यानी वाक्य में जिसके विषय में भी कुछ कहा जाएगा वह क्या कहलाएगा? उद्देश्य कहलाएगा। अब देखते हैं वाक्य में उद्देश्य के विषय में जानकारी के लिए कौन प्रश्न करते हैं। ठीक है, अब ध्यान दीजिए कौन प्रश्न कहाँ करना है, तो कौन का प्रश्न आप क्रिया के साथ जोड़कर कीजिएगा। हमेशा आप वाक्य में जब क्रिया के साथ कौन प्रश्न करेंगे तो आपको उद्देश्य अर्थात कर्ता पता चल जाएगा। आइए हम उदाहरण के जरिए समझते हैं। जैसे उदाहरण में पहला उदाहरण है, सोहन खेलता है, सोहन खेलता है। अब सोहन खेलता है में खेलना क्रिया है। अगर हम खेलना में प्रश्न कर लें, कौन खेलता है? हमने क्या कहा? कौन खेलता है? तो हमें जो जवाब मिलेगा वही आपका विधेय अर्थात कर्ता होगा। तो कौन खेलता है? सोहन खेलता है। अगला उदाहरण देखते हैं। माता जी खाना बना रही हैं। पुनः प्रश्न कीजिए क्रिया के साथ, कौन खाना बना रही हैं? तो माता जी, अर्थात यहाँ पे विधेय, ओ, माफ कीजिएगा, उद्देश्य कौन हुआ? माता जी हुई। पक्षी आकाश में उड़ रहे हैं, तो कौन आकाश में उड़ रहे हैं? तो पक्षी आकाश में उड़ रहे हैं, अर्थात ये आपका क्या हो गया? उद्देश्य हो गया। हमने ये कहा कि आप क्रिया के साथ सदैव जब कौन प्रश्न करेंगे तो आपको क्या मिलेगा? उद्देश्य मिलेगा, अर्थात कर्ता पता चल जाएगा। अतः उपरोक्त उदाहरण में सोहन, माताजी, पक्षी क्या हैं? उद्देश्य हैं। उम्मीद करते हैं यहाँ तक समझ में आ गया होगा। आगे देखते हैं, अगला आपका विधेय। विधेय किसे कहते हैं? उद्देश्य को छोड़कर शेष सभी को क्या कहा जाता है? विधेय कहा जाता है। उद्देश्य को छोड़कर शेष सभी को क्या कहा जाता है? विधेय कहा जाता है। पुनः उसी उदाहरण को हम लेते हैं ताकि आपके लिए कंफ्यूजन ना रहे और आप आसानी से समझ जाएं। सोहन खेलता है, यहाँ पे उद्देश्य कौन है? सोहन है। माता जी खाना बना रही हैं, इसमें यहाँ पे उद्देश्य कौन है? माता जी हैं। पक्षी आकाश में उड़ रहे हैं, तो यहाँ उद्देश्य कौन है? पक्षी है। अब इसके अतिरिक्त जो भी बचा है वह आपका क्या कहलाएगा? विधेय कहलाएगा। वह आपका क्या कहलाएगा? विधेय कहलाएगा। ठीक है, उम्मीद करते हैं आपको उद्देश्य और विधेय बिल्कुल समझ में आ गया होगा। उपरोक्त उदाहरण में खेलता है, खाना बना रही हैं और आकाश में उड़ रहे हैं शब्द क्या हैं? विधेय हैं, जो कि हमने ऊपर समझ लिया है। आगे चलते हैं। आगे आता आपका वाक्य के भेद। Most important question, most important. वाक्य को कितने भेद में या कितने, आपसे ऐसे प्रश्न कर सकता है, वाक्य कितने प्रकार के हैं, अथवा वाक्य का वर्गीकरण कितने भागों में किया गया है, अथवा वाक्य के कितने भेद हैं। तो इन तीनों प्रश्नों के उत्तर होंगे दो। चाहे आपसे कहे वाक्य का वर्गीकरण कितने आधार पर किया गया, वाक्य के कितने भेद हैं, या वाक्य कितने प्रकार के होते हैं, तो दो प्रकार के होते हैं। अब आइए देखते हैं कौन कौन से। पहला है आपका रचना के आधार पर वाक्य और दूसरा अर्थ के आधार पर वाक्य। पहला रचना के आधार पर वाक्य और दूसरा अर्थ के आधार पर वाक्य। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं रचना के आधार पर वाक्य।
तो रचना के आधार पर वाक्य को कितने भाग में बांटा गया? तीन भाग में। मोस्ट इंपॉर्टेंट आपका, ये कई बार पेपर में पूछा जा चुका है कि रचना के आधार पर वाक्य कितने प्रकार के होते हैं तो तीन प्रकार के होते हैं। रचना के आधार पर वाक्य कितने प्रकार के हैं? तीन प्रकार के हैं। कौन कौन से? साधारण वाक्य, मिश्रित वाक्य और संयुक्त वाक्य। हमने इसे आगे पीछे कर दिया है ताकि आसानी से हम आपको समझा सकें। हम आपको यहाँ रटाएँगे नहीं, हम आपको समझाएँगे कि आप बनाएँगे कैसे वाक्य को। इसमें क्या होता है, मिश्रित वाक्य के कुछ शब्द को सब रट लेते हैं, संयुक्त वाक्य के कुछ शब्दों को सब रट लेते हैं और उसी के आधार पर तैयारी करते हैं। हम आपको यहाँ पर एक चीज़ बनाना सिखाएँगे और दूसरा खुद बन जाएगा। देखते हैं कैसे। तो चलिए शुरुआत करते हैं साधारण वाक्य से। साधारण वाक्य क्या है? जिन वाक्यों में केवल एक उद्देश्य हो, अर्थात एक कर्ता हो और एक ही विधेय भी हो, अर्थात एक ही क्रिया भी हो। ध्यान से समझिए, जिन वाक्यों में केवल एक उद्देश्य हो और एक ही विधेय हो, अर्थात एक ही क्रिया हो, वही आपका क्या कहलाएगा? साधारण वाक्य। फिर से ध्यान से समझिए कि जिन वाक्यों में एक उद्देश्य अर्थात एक कर्ता होता है और और एक ही क्या होता है? विधेय होता है, अर्थात वहाँ पे एक ही क्रिया की जाती है, वह क्या कहलाता है? वह साधारण वाक्य कहलाता है। उदाहरण देखते हैं। उदाहरण में लिखा, सोहन पत्र पढ़ता है। अब हम कर्ता पहचान सकते हैं, क्रिया के साथ क्या प्रश्न करना है? कौन? कौन पत्र पढ़ रहा है? तो सोहन, यानी सोहन यहाँ क्या है? उद्देश्य है। कौन बाजार जा रहा है? तो मोहन, यहाँ आपका उद्देश्य हो गया। कौन फूल तोड़ रहा है? तो माली, यहाँ पे का माली उद्देश्य हो गया। कौन गीत गाती है? माला गीत गाती है, यहाँ पे ये सब उद्देश्य हो गए। क्रिया भी हम देख रहे हैं एक एक ही हो रही है। यहाँ पढ़ना क्रिया है, यहाँ जाना क्रिया है, यहाँ तोड़ना क्रिया है और यहाँ गाना क्रिया है। तो जिन वाक्यों में एक उद्देश्य और एक विधेय होता है, वह कैसा वाक्य होता है? साधारण वाक्य होता है। उम्मीद करते हैं आपको ये बहुत बेहतर समझ में आ गया होगा। आगे चलते हैं। अगला है आपका मिश्रित वाक्य, यानी अगला देखते हैं मिश्रित वाक्य क्या है। तो जिन वाक्यों में मिश्रित का तात्पर्य होता है कि मिला हुआ, तो जिन वाक्यों में एक मुख्य उपवाक्य हो, एक मुख्य उपवाक्य हो तथा एक आश्रित उपवाक्य हो। अब आप लोगों में कुछ लोग कंफ्यूज होंगे कि उपवाक्य क्या होते हैं, तो उपवाक्य की चर्चा हम अलग से कर देंगे ताकि आपको बेहतर समझ में आ जाए। अभी आप इतना जानिए कि जिन वाक्यों में एक मुख्य उपवाक्य होता है और दूसरा और एक आश्रित उपवाक्य होता है, ठीक है, उसे मिश्रित वाक्य कहते हैं। ध्यान रहे, जिन वाक्यों में एक मुख्य उपवाक्य और एक आश्रित उपवाक्य होता है उसे क्या कहते हैं? मिश्रित वाक्य कहते हैं। अब आइए देखते हैं हमें यहाँ मिश्रित वाक्य बनाना सीखना है। कैसे बनेगा हम आपको तरीका बताते हैं। आप एक बार, दो बार देखेंगे, तीसरी बार आप खुद कर ले जाएँगे। और जब आप मिश्रित वाक्य बना ले जाएँगे तो जो बचेगा मिश्रित वाक्य के बाद जो भी बचेगा वह आपका संयुक्त वाक्य हो जाएगा। इस प्रकार को रटना नहीं पड़ेगा। अब देखते हैं मिश्रित वाक्य बनाने की विधि। यहाँ पे एक हमने फॉर्मूला लिखा है, सूत्र, कि मिश्र जी की युगल जोड़ी आश्रित है। क्या है? मिश्र जी की युगल जोड़ी आश्रित है। अब देखते हैं इसका मतलब क्या है। यहाँ पे मिश्र का तात्पर्य है मिश्रित वाक्य। मिश्र का तात्पर्य क्या है? मिश्रित वाक्य से, यानी चर्चा किसकी हो रही है? मिश्रित वाक्य की हो रही है। ठीक है। जी का तात्पर्य क्या है? जी का तात्पर्य है अगर वाक्य के बीच में जो आ जाए, जी का तात्पर्य जो से है। ठीक है। अगर वाक्य के बीच में कहीं जो आ जाए तब भी आपका क्या रहेगा? मिश्रित वाक्य आ जाएगा। यदि वाक्य के बीच में कहीं की आ जाए, की बड़ी ई का ही मात्रा होना चाहिए वहां, यदि वाक्य के बीच में कहीं की आ जाए तब भी आपका वो क्या होगा? मिश्रित वाक्य होगा। ठीक है। युगल जोड़ी, युगल जोड़ी का मतलब होता है कि प्रारंभ में एक ऐसा शब्द या अक्षर होगा जिसको पूरा करने के लिए बाद में भी एक अक्षर या शब्द लिखा रहेगा। जैसे जो, जो के साथ सो लिखा रहता है, अक्सर आप देखते होंगे। ठीक है। जैसा अगर पहले लिखा है वाक्य के तो बाद में हम देखते होंगे वैसा लिखा रहता है। ठीक है, ठीक है। यदि अगर आगे लिखा रहता है तो बाद में तो लिखा रहता है। यानी देखिए इन सब के लिए एक एक जोड़े बने हुए हैं, इन्हीं को क्या कहा जाता है? युगल जोड़ी। और जहां पर युगल जोड़ी होते हैं वह भी आपका क्या होता है? मिश्रित वाक्य होता है। अगला है आपका आश्रित है। अगला और अंतिम टॉपिक है इसमें का कि आश्रित है। अब आश्रित क्या होता है कि दो वाक्य लिखे रहेंगे, बीच में कॉमा रहेगा, इसमें जो दूसरा वाक्य होगा वो पहले वाक्य पे आश्रित होगा। जो दूसरा वाक्य होगा वह पहले वाक्य पर क्या होगा? आश्रित होगा। ऐसे वाक्य भी क्या होंगे? मिश्रित वाक्य होंगे। ठीक है, फिर से ध्यान से समझ लीजिए एक बार। मिश्र का तात्पर्य मिश्रित वाक्य से है। जी का तात्पर्य यदि वाक्य के बीच में कहीं जो आ जाए तो मिश्रित वाक्य बनेगा। की का तात्पर्य यदि वाक्य के बीच में कहीं की आ जाए तो भी आपका क्या बनेगा? मिश्रित वाक्य बनेगा। युगल जोड़ी हम भी हमने बताया कि अगर वाक्य के प्रारंभ में कोई अक्षर या शब्द लिखा रहता है तो बाद में उसे पूरा करने के लिए एक अक्षर और शब्द को पुनः दिया जाता है। और आश्रित का मतलब जब दूसरा वाक्य पहले वाक्य पर आश्रित हो जाता है तो अभी आपका क्या होता है? मिश्रित वाक्य होता है। इतनी चीज़ों को आपके ध्यान में लेके चलना है। आप बस इतना पढ़ लीजिए कि मिश्र जी की युगल जोड़ी आश्रित है। अब उदाहरण से हम समझते हैं कि क्या ये लागू हो रहा है, तो देखते हैं।
यदि वर्षा होती तो फ़सल अच्छी होती। आप समझते हैं, यदि हमने कहा वाक्य के यहाँ पे कर्ता मान लीजिए कर्ता एक प्रकार से वर्षा को मान लेते हैं, सपोज़ आपका कर्ता वर्षा हो गया। वाक्य के प्रारंभ में यदि लिखा है तो क्या हम देखते हैं कहीं इसे पूरा करने के लिए वाक्य के बीच में कुछ और दिया गया है? तो यदि वर्षा होती तो यदि और तो जो है ये युगल जोड़ी का कार्य कर रहे हैं, ये पहली पहचान हो गई। दूसरी पहचान क्या है? फ़सल अच्छी कब होती? जब वर्षा होती, यानी जो दूसरी क्रिया है या पहली क्रिया पर क्या है? आश्रित है। इस प्रकार ये कैसा वाक्य हो गया? मिश्रित वाक्य हो गया। ठीक है, ऐसे वाक्य तो ऐसे सब पहचान भी लेते हैं। अगला उदाहरण देखते हैं। सोहन ने कहा कि मैं घर चला जाऊँगा। आपको की दिखे, जैसे वाक्य के बीच में की दिखे आप तुरंत मिश्रित वाक्य मार दीजिए। ठीक है, हमने कहा कि यदि वाक्य के बीच में कहीं की दिख जाए, यदि वाक्य के बीच में कहीं की दिख जाए, याद रहे ये की ऐसे होना चाहिए हमेशा। यदि वाक्य के बीच में कहीं की दिख जाए तो आपका क्या होगा? मिश्रित वाक्य हो जाएगा। अगला उदाहरण देखते हैं। अगला उदाहरण, जो सोता है वो खोता है। अब देखिए यहाँ जो लिखा है, अब फिर देखें क्या जो को पूरा करने के लिए कोई और अक्षर दिया है, तो जो सोता है के बाद यहाँ पे क्या लिखा है? खोता है। जो की जोड़ी यानी जो के साथ युगल जोड़ी कौन बना रहा है? वो बना रहा है। और जहाँ पर भी युगल जोड़ी आते हैं वो कैसे वाक्य होते हैं? मिश्रित वाक्य होते हैं। ठीक है, अगला देखते हैं, यदि परिश्रम करोगे तो उत्तीर्ण हो जाओगे। यहाँ पे यदि लिखा है और यहाँ पे तो लिखा है। पहली पहचान तो युगल जोड़ी हो गई, मिश्रित वाक्य बन गया। मान लीजिए यहाँ पे यदि छिपा दिया जाए और तो छिपा दिया जाए, तब भी आपका वही वाक्य बनेगा मिश्रित। क्यों? परिश्रम करोगे तो परिश्रम करोगे तो उत्तीर्ण हो जाओगे, तो लिखना पड़ेगा। परिश्रम करोगे तो उत्तीर्ण हो जाओगे। अब मिश्रित कैसे है? यहाँ पे जो दूसरी क्रिया है वह पहली क्रिया पर आश्रित है। जो दूसरी क्रिया है वह पहली क्रिया पर क्या है? आश्रित है। इसलिए आपका ये कैसा वाक्य है? मिश्रित वाक्य है। उम्मीद करते हैं आप सबको ये समझ में आ गया होगा। यदि आपको कुछ भी ऐसा हो जो समझ में ना आया होगा तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। तीसरा भाग देखते हैं, तीसरा भेद संयुक्त। माफ कीजिएगा, यहाँ स्वर हो गया है, यहाँ वाक्य होना चाहिए था। तीसरा क्या है आपका? संयुक्त वाक्य। तीसरा भेद क्या है आपका? संयुक्त वाक्य। अभी आपने साधारण पढ़ा, मिश्रित पढ़ा, अब कौन सा पढ़ना है? संयुक्त पढ़ना है। तो देखते हैं संयुक्त वाक्य क्या है। जिन वाक्यों में दो या दो से अधिक सरल वाक्य होते हैं, जिन वाक्यों में दो या दो से अधिक क्या होते हैं? सरल वाक्य होते हैं। यही बात आपको ध्यान में रखना है। वो क्या होते हैं?
वे संयुक्त वाक्य होते हैं, ना कि सरल वाक्य होंगे। वे संयुक्त वाक्य कहलाते हैं। फिर से ध्यान से समझ लीजिए, जिन वाक्यों में दो या दो से अधिक सरल वाक्य होते हैं, उन्हें कैसा वाक्य कहा जाता है? उन्हें संयुक्त वाक्य कहा जाता है। ठीक है? अब आइए देखते हैं उदाहरण के तौर पे। हमने कहा, आप मिश्रित वाक्य पहचान लीजिए ध्यान से। अगर आप मिश्रित वाक्य पहचान लिए हैं तो जो भी बचेगा वो आपका संयुक्त वाक्य वैसे बन जाएगा। आपको दोनों नहीं पढ़ना पड़ेगा, आप एक पढ़िए, एक खुद बन जाएगा। देखते हैं, वह सुबह गया और शाम को वापस आ गया। क्या मिश्रित वाक्य का कोई भी अक्षर या शब्द इसमें है? तो हम देख रहे हैं नहीं है। यहाँ पे एक कंजंक्शन है जो और है, यानी समुच्चय बोधक। ठीक है, यहाँ पे और जो है ये दो सरल वाक्यों को जोड़ने का कार्य कर रहा है। अब सरल वाक्य हम कैसे पहचान रहे हैं? जिसमें एक कर्ता और एक क्रिया होती है वह सरल वाक्य होता है, और दो सरल वाक्यों को जोड़ने का, जोड़ने पर वो कैसा वाक्य बन जाता है? संयुक्त वाक्य बन जाता है। अगला उदाहरण देख लेते हैं। मैं घर जाता किंतु देर हो गई, किंतु देर हो गई मैं घर जाता, ये दोनों एक सरल वाक्य हैं और इसे जोड़ने का कार्य किंतु कर रहा है, अतः ये कैसा वाक्य है? संयुक्त वाक्य है। वह परीक्षा में फेल हो गया, वह परीक्षा में फेल हो गया क्योंकि उसने मेहनत नहीं की थी। ठीक है, वह परीक्षा में फेल हो गया, ये आपका एक साधारण वाक्य हो गया। उसने मेहनत नहीं की थी, यह भी एक साधारण वाक्य है, और इन दो सरल वाक्यों को जोड़ने का कार्य कौन कर रहा है? क्योंकि कर रहा है, अतः ये कैसा वाक्य है? संयुक्त वाक्य है। ठीक है, अगला उदाहरण देखते हैं। वह मैं, वह समय पर नहीं आया इसलिए मैं घर चला गया। वह समय पर नहीं आया, एक साधारण वाक्य। मैं घर चला गया, एक साधारण वाक्य। दो साधारण वाक्यों को जोड़ने का कार्य इसलिए कर रहा है, अतः एक ऐसा वाक्य हो गया, संयुक्त वाक्य हो गया। अगला देखते हैं। उसे देर हुई फिर भी वह घर चला गया। उसे देर हुई वह घर चला गया, दोनों हम देख रहे हैं कि साधारण वाक्य है और इसे जोड़ने का कार्य कौन कर रहा है? फिर भी, अतः एक ऐसा वाक्य है, संयुक्त वाक्य है। अगला देखते हैं। उसे सामग्री नहीं मिली, नहीं तो वो लेकर आता। अब उसे सामग्री नहीं मिली, एक साधारण वाक्य हो गया। वो लेकर आता, ये भी एक साधारण वाक्य है। साधारण वाक्यों को हमने अभी अभी बताया, जिसमें एक कर्ता और एक क्रिया यानी एक उद्देश्य और एक विधेय होता है, वही आपका साधारण वाक्य होता है। ठीक है, और इसे जोड़ने का कार्य कोई एक अतिरिक्त शब्द करता है। इसमें कौन जोड़ने का कार्य कर रहा है? नहीं तो।
अतः ये कैसा वाक्य है? संयुक्त वाक्य है। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको समझ में आई होगी। आपको हम पुनः बता दे रहे हैं कि यदि आपको वाक्य विचार तैयार करना है तो मोस्ट इंपॉर्टेंट आपका रचना का आधार होता है, जिसमें से सबसे ज़्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं। सबसे ज़्यादा प्रश्न रचना के आधार से ही पूछे जाते हैं परीक्षा में। आपको रचना का आधार तैयार करना है तो साधारण वाक्य तो हम सामान्यतः पहचान ही लेते हैं कि जिसमें एक कर्ता और एक क्रिया हो, वह साधारण वाक्य होता है। बचा आपका मिश्रित और संयुक्त, तो आप दोनों को मत पढ़िए, कोई एक पढ़िए। अगर एक तैयार हो गया तो जो बचेगा, जो भी बचेगा वो आपका क्या हो जाएगा, वो दूसरा हो जाएगा। तो हम क्या कहेंगे, आप क्या कीजिए, मिश्रित वाक्य को तैयार कर लीजिए। मिश्रित वाक्य को आपको ज़्यादा नहीं पढ़ना, बस इतना ही पढ़ना, इससे बाहर मिश्रित वाक्य नहीं बनता। तो मिश्र जी की युगल जोड़ी आश्रित है। यदि ये लागू हो रहा है आपके वाक्य में तो आपका मिश्रित वाक्य है, अगर नहीं लागू हो रहा है और तो क्या हो जाएगा, संयुक्त हो जाएगा। ठीक है, आगे देखते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके पेपर में इसमें से ये पूछा जा चुका है, अतः हम तीनों को समझ लेते हैं एक बार। संयुक्त वाक्य को ऐसे पूछा जा चुका है। एक सरल वाक्य किसके किसके मेल से बनता है? एक उद्देश्य और एक विधेय से। पेपर में ऐसे ऑप्शन में दे देता है। एक सरल वाक्य किससे बनेगा? एक उद्देश्य और एक विधेय से। एक मिश्रित वाक्य किससे बनता है? एक मुख्य उपवाक्य से और एक आश्रित उपवाक्य से। मिश्रित वाक्य किससे बनेगा? एक मुख्य उपवाक्य से और एक आश्रित उपवाक्य से। और संयुक्त वाक्य किससे बनता है? एक दो सरल वाक्यों से। दो क्या, दो से अधिक भी हो सकते हैं, तो दो सरल वाक्य से। कम से कम दो सरल वाक्य होने चाहिए क्या बनाने के लिए? संयुक्त वाक्य बनाने के लिए। ठीक है, उम्मीद करते हैं यहाँ तक की टॉपिक आपको समझ में आई होगी। यदि आपको ना समझ में आया हो इसमें कुछ, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं, उसे सुधार किया जाएगा। अगले वर्गीकरण की चर्चा हम अगले वीडियो में करेंगे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।